Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे asteroids, comets, meteorites and meteors के बारे में। हम अच्छे से समझेंगे इन सभी के बीच का डिफरेंस, कैसे एस्टेरॉइड्स और कॉमेट्स अलग-अलग होते हैं, कैसे मीटोराइट्स और मीटियोर्स अलग-अलग होते हैं। बहुत से लोग इनमें कंफ्यूज हो जाते हैं, वो एस्टेरॉइड्स और कॉमेट को एक समझ लेते हैं या मीटोराइट्स और मीटियोर्स को एक समझ लेते हैं। आज इस वीडियो में मैं वो सभी डाउट्स क्लैरिफाई कर दूंगी और बताऊंगी इन चारों के बीच का डिफरेंस। तो जैसे कि आप इधर देख सकते हैं, ये होते हैं एस्टेरॉइड्स। क्या होते हैं asteroids? They are small rocky objects that orbit the sun. तो ये जो एस्टेरॉइड्स होते हैं ये बहुत छोटे और रॉकी ऑब्जेक्ट्स होते हैं। ये भी सन के चारों तरफ ही चक्कर लगाते हैं जैसे कि हमारे प्लैनेट्स लगाते हैं, पर ये काफी छोटे होते हैं प्लैनेट से। तो यही पॉइंट मैंने यहाँ लिखा है, although asteroids orbit the sun like planets, but they are much smaller than planet. ठीक है, तो ये काफी छोटे रॉकी ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। और फ्रेंड्स, ये जो एस्टेरॉइड्स हैं ये मेनली जो मार्स और जुपिटर के बीच में जो रीजन है वहां होते हैं। देखिए, और यही मेन एस्टेरॉइड बेल्ट है हमारे solar system में। ठीक है, तो एस्टेरॉइड बेल्ट क्या है? It is a region between the orbits of Mars and Jupiter. तो जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि मैंने लिखा हुआ है इधर, ये मेन एस्टेरॉइड बेल्ट ये है solar system में, यहाँ पाए जाते हैं asteroid. Friends, now let me take you inside the asteroid belt. देखिए, अगर हम एस्टेरॉइड बेल्ट को देखें, उसके अंदर हों तो ऐसी दिखाई देगी। इतने सारे एस्टेरॉइड्स होते हैं वहां पे, millions and millions of asteroid are there in the asteroid belt. ये सभी सन के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं। ठीक है, और जैसे कि आप इधर देख सकते हैं, सभी एस्टेरॉइड्स एक समान नहीं होते हैं। कोई तो इतने छोटे होते हैं बिल्कुल पेबल जैसे, और कोई काफी बड़े होते हैं, पर ये प्लैनेट्स की तरह बड़े नहीं होते और ना ही उनकी तरह राउंड होते हैं। ये इरेगुलर शेप के होते हैं asteroids. Now next we are going to learn about comets. देखिए, ऐसे होते हैं कॉमेट्स। अब क्या होते हैं comets? They are giant snowballs of frozen gases, rock and dust that orbit the sun. तो जो कॉमेट्स होते हैं वो भी सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं और वो बड़ी-बड़ी स्नोबॉल्स की तरह होते हैं। बड़ी-बड़ी स्नोबॉल्स होती हैं, बहुत जाइंट स्नोबॉल्स जो बनी होती हैं फ्रोजन गैसेस, रॉक और डस्ट से। ठीक है।
And when frozen, they have the size range from few miles to tens of miles. जब भी अपनी फ्रोजन फॉर्म में होते हैं ये कॉमेट्स, तो इनका जो साइज है वो कितना हो सकता है, या तो वो फ्यू माइल्स या बहुत ज्यादा बड़ा हो सकता है, ranging from few miles to tens of miles. तो ये उनका साइज हो सकता है फ्यू माइल्स से लेके टेंस ऑफ माइल्स तक। अब फ्रेंड्स, हम देखते हैं कि ये जो कॉमेट होते हैं वो सन के चारों तरफ कैसे चक्कर लगाते हैं। और शायद आपने एक टर्म सुनी हो कॉमेट्स टेल, उस टर्म को भी मैं आपको यहाँ समझाने वाली हूँ। तो देखिए ये सन है और ये हमारी अर्थ सन के चारों तरफ ऐसे चक्कर लगा रही है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है कॉमेट, ठीक है। अब ये जो कॉमेट होता है ये सन के चारों तरफ चक्कर लगाता है इलेप्टिकल ऑर्बिट में, पर जो इसका ऑर्बिट होता है ये हाईली इलेप्टिकल है। देखिए कितना ज्यादा इलेप्टिकल है, ठीक है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, जब ये सन से दूर है कॉमेट तो ये हाईली फ्रोजन फॉर्म में है, ठीक है, बिल्कुल कंप्लीटली फ्रोजन फॉर्म में है। अब इसने चक्कर लगाना शुरू करा सन के चारों तरफ और जैसे जैसे ये सन के पास आना शुरू होता है इसकी जो ये गैसेस हैं वो बर्न आउट होनी, बर्न होनी शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से एक ये ऐसी टेल सी बननी शुरू हो जाती है इसकी। वो गैसेस बर्न हो रही हैं, रिलीज हो रही हैं, तो ये टेल सी बननी शुरू हो जाती है। देखिए, और जैसे जैसे ये सन के और पास आता जाता है और गैसेस बर्न होती हैं और ये जो इसकी टेल है वो और लंबी होती चली जाती है। कई बार ये टेल इतनी लंबी होती चली जाती है कि it can stretch up to millions of miles. और जैसे कि आप इधर देख सकते हैं ये जो टेल है ये हमेशा सन के अपोजिट डायरेक्शन में बनेगी और फिर ये घूमता घूमता ये कॉमेट फिर से सन से दूर होता चला जाता है और जैसे जैसे दूर होता है ये टेल छोटी होती चली जाती है और कॉमेट फिर से फ्रोजन फॉर्म में आ जाता है। तो इस तरह से कॉमेट सन के चारों तरफ चक्कर लगाता है और कॉमेट टेल ऐसे बनती है। देखिए फ्रेंड्स, ये एक कॉमेट है जो सन को अप्रोच कर रहा है। तो देखिए कैसा कितना ज्यादा हीट अप हो गया है, इसकी जो गैसेस हैं, डस्ट हैं, वो सारी बर्न हो रही हैं और पीछे ये ऐसे एक टेल बनाता चला जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे दिखते हैं कॉमेट। और ऐसा ही एक कॉमेट है हेलीज कॉमेट, जो हर 76 इयर्स में एक बारी दिखाई देता है। अब हम बात करेंगे मीटियोर्स और मीटोराइट्स के बारे में। तो अभी हमने पढ़ा था एस्टेरॉइड्स के बारे में कि वो रॉकी ऑब्जेक्ट्स होते हैं, सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं और मेनली एस्टेरॉइड्स एस्टेरॉइड बेल्ट में होते हैं जहां पे बहुत बहुत सारे एस्टेरॉइड्स होते हैं। तो कई बार फ्रेंड्स क्या होता है कि ये एस्टेरॉइड्स सन के चारों तरफ चक्कर लगाते लगाते आपस में टकरा जाते हैं और जब वो आपस में स्मैश होते हैं, टकराते हैं, तो उनका कुछ पार्ट टूट जाता है, ठीक है। तो ये जो टूटा हुआ पार्ट होता है इसको मीटोराइट कहते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये जो एस्टेरॉइड्स टकराते हैं तो ये बहुत ज़्यादा फोर्स से टकराते हैं। तो उसकी वजह से क्या हो सकता है कि ये जो मीटोराइट्स बनते हैं, ये जो मीटोराइट्स होते हैं, ये या तो उस उनके अपने ऑर्बिट में ही रहें या हो सकता है ये अपने ऑर्बिट से बाहर चले जाएं। तो जब ये अपने ऑर्बिट से बाहर चले जाते हैं तो हो सकता है कि ये किसी भी प्लैनेट के ऑर्बिट में एंटर कर जाएं। तो जब ये दूसरे प्लैनेट के ऑर्बिट में एंटर करते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं हम? मीटियोर्स। तो नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं मीटियोर्स के बारे में। फ्रेंड्स, कई बार रात में हमें एक ब्राइट स्ट्रीक ऑफ लाइट दिखाई देती है, जैसे कि आप इधर देख सकते हैं, जिसे हम शूटिंग स्टार भी कहते हैं। तो ये जो ब्राइट स्ट्रीक ऑफ लाइट है ये होते हैं मीटियोर्स। तो जो मीटोराइट्स होते हैं, अगर वो अर्थ की एटमॉस्फेयर में एंटर कर जाएं तो वो एटमॉस्फेयर की फ्रिक्शन की वजह से वो बर्न होने शुरू हो जाते हैं, वेपराइज होने शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये ब्राइट स्ट्रीक ऑफ लाइट बनती है। तो इन्हें कहा जाता है मीटियोर्स। तो अब इनमें से कुछ मीटियोर्स जो होते हैं वो छोटे होते हैं और वो अर्थ की एटमॉस्फेयर में ही इवेपोरेट हो जाते हैं, जल जाते हैं। पर जो बड़े मीटियोर्स होते हैं वो सारे पूरी तरह से इवेपोरेट नहीं हो पाते और वो अर्थ पर पहुंच जाते हैं, अर्थ की सरफेस पर टकरा जाते हैं। उन मीटियोर्स को कहते हैं मीटियोरॉइड। यही चीज मैंने यहां लिखी है, Some meteors are large and reaches the earth before they evaporate completely and they are called as meteoroids. अब नेक्स्ट टर्म है फ्रेंड्स मीटियोर शावर। तो ये मीटियोर शावर क्या होता है? कई बार कोई कॉमेट अर्थ की एटमॉस्फेयर से गुजरता है तो जो कॉमेट की टेल में डेब्रिस होता है वो अर्थ की तरफ आकर गिरता है, ठीक है, और ये बहुत सारा डेब्रिस है और जब ये आकर गिर रहा है तो ये बर्न आउट होता है और जब ये बर्न आउट होना शुरू होता है तो ये कैसा दिखाई देता है? एक मीटियोर शावर की तरह। देखिए ऐसे इतने सारे इतने सारे वो आके बर्न आउट होने, आके नीचे गिरना शुरू हो जाते हैं, तो वो एक मीटियोर शावर की तरह दिखाई देते हैं।